तो देखिए आज हम लोग बनाने जा रहे हैं बंगाल की बहुत ही फेमस मांगुर मछली। इसके लिए पहले हम लोगों ने मछली के मीडियम पीस ले लिए, उसमें नमक मिलाया। अब हल्दी पाउडर मिला रहे हैं, इसको मैरिनेट हमें करना है। अब ये मसाला है आपका जीरा पाउडर और धनिया पाउडर, ये काली मिर्च और गरम मसाला मिला दिए। ये आपका सरसों का पेस्ट मैंने डाला। अब इसके बाद अदरक और लहसुन का और प्याज मिला हुआ डाल रहे हैं। अब इसको बढ़िया से हम मिक्स करके मैरिनेट कर लेंगे। हर एक पीस पे अच्छे से इसको लगाएंगे। इस इसको लगाने के बाद इसमें फ्राई इसको करना है। इस मछली का खासियत यही होता है कि इसमें कांटा नहीं होता है। जो कांटा रहता है वो एक ही लाइन में रहता है और बाकी मछली में कांटा नहीं रहता है। और ये मछली जिंदा ही मिलता है, मरा हुआ मछली तुरंत ये ख़राब हो जाता है। तो इसे जिंदा ही घर में लाके काटना पड़ता है और तब बनता है। ये हमारे बंगाल में बहुत फेमस है। देखिए बढ़िया से सब पीस पे अच्छे से लगा लेंगे ताकि इसको फ्राई करने में ये मसाला इसी के ऊपर रहे। और फ्राई हम किस चीज़ में करेंगे? सरसों के तेल में। रिफाइन में हमें फ्राई नहीं करना है। सरसों का तेल जब एकदम गर्म हो जाए तब हम इसे फ्राई करेंगे। कम आंच पे कीजिएगा फ्राई तो वो फिर टूट जाएगा मछली का पीस, इसीलिए एकदम तेज आंच पे हमें इसे फ्राई करना है। देखिए फ्राई करने के लिए हमने पीस डाल दिए। अब इसे अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक भुनेंगे। ये देखिए अब इसे पलटी कर रहे हैं। देखिए पीछे के साइड हल्का हल्का ब्राउन होने लगा। अच्छे से इसे पलटी कर लेंगे सब पीस को। इसे तेज़ी आंच में भुनना पड़ता है, नहीं तो ये टूट जाता है। इस बात का आप लोग खास ख्याल रखिएगा कि ये टूटे नहीं, उसके लिए तेज़ आंच पे ही भुनना पड़ता है इसको। और तेल एकदम कम देना है। और कौन सा तेल देना है? सरसों का। देखिए गोल्डन ब्राउन एकदम बढ़िया कलर में आ गया, पक गया। अब इसे हम उतार लेंगे। देखिए कितना सुंदर कलर निकल के आया है, मसाले के साथ भुना गया। अब बाकी भी पीस डालते जाएंगे धीरे धीरे अच्छे से।
जितना हो सके आपको रिफाइंड तेल से बचना है। सरसों के तेल में मछली फ्राई करके खाइए, बहुत बढ़िया स्वाद भी लगेगा और स्वास्थ्य को भी नुकसान आपको नहीं करेगा। अब देखिए मछली तो हमारा फ्राई हो गया। अब चलिए इसका ग्रेवी के लिए तैयारी करते हैं। तो पहले सरसों का तेल ले लेंगे, उसमें तीन चार सूखी लाल मिर्च और तेज पत्ता ले लेंगे, लहसुन की कलियां ले लेंगे दस पंद्रह पीस, और उसको पूरा का पूरा ही डाल देंगे भुनने के लिए। यहाँ ध्यान रखना है कि आपको तेल ज़रूर चेंज कर लेना है, क्योंकि उसमें मसाला मिला हुआ है तो वो तेल अब ख़राब हो जाएगा अगर उसमें आप ग्रेवी बनाइएगा तो। इसको बढ़िया से पहले भून लेंगे ये तीन चीज़ों को। अब इसमें हमने मसाला डाला, सरसों का जो बचा हुआ पेस्ट था वो डाला। सरसों का ज़रूरी होता है क्योंकि सरसों से ही मछली का असली स्वाद आता है। अगर आपको बंगाल टेस्ट का स्वाद चाहिए तो सरसों ज़रूर मिलाइए मछली में। अब देखिए सरसों को भी सरसों भी भून रहा है। अब हम इसमें बचा हुआ आदि लहसुन और ये सब का भी पेस्ट डाल दिए, प्याज आदि और लहसुन, ये तीनों का पेस्ट हमने डाल दिया। अब इसमें जो बचे हुए काले मिर्च, धनिया और आपका जीरा पाउडर ये सब था, ये सब डाल देंगे। हल्दी थोड़ा सा बचा हुआ था वो डाल देंगे। नमक हम इसमें बाद में मिलाएंगे, अभी इसको पहले अच्छा से भून लेते हैं क्योंकि इसमें पेस्ट है और ज़्यादा पेस्ट है इसलिए इसको भूनने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो बढ़िया से जब तक भून नहीं जाता है आपको सब्र रखना है, अच्छे से चलाते रहिए ताकि नीचे कढ़ाई में पकड़े ना। और वीडियो पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। लगभग हमारा मसाला अब भुना के तैयार हो चुका है। अब इसमें टमाटर हम डाल दिए। टमाटर को स्टार्टिंग में नहीं डालना, नहीं तो सब टमाटर गल जाएगा। टमाटर का स्वाद के लिए जब नब्बे परसेंट मसाला भुना हुआ हो जाए तब जाके डालिए, ताकि दस परसेंट में वो टमाटर भी भुन जाए बढ़िया से। अब हम इसमें नमक स्वाद अनुसार मिला देंगे लास्ट में। अगर आप पहले मिला देंगे तो वो नमक नीचे चिपकने लगेगा, इसलिए लास्ट में मिलाएंगे। बढ़िया से नमक को मिला देंगे पूरे मसाले में।
देखिए मसाला हमारा अच्छा से भुना हुआ हो गया, गोल्डन ब्राउन कलर का एकदम अच्छा कलर आ गया। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा करके जितना हमको ग्रेवी रखना है उस हिसाब से पानी मिलाएंगे। अगर आपको थोड़ा ज़्यादा ग्रेवी रखना है तो ज़्यादा पानी मिलाइए, पर इतना ज़्यादा भी नहीं कि ग्रेवी एकदम पतला हो जाए। अब ग्रेवी को उबलने के लिए हमें छोड़ना है और कुछ पीस हमें सूखा भी रखना है और कुछ पीस हमें ग्रेवी में डाल देना है, ताकि उस वो जो ग्रेवी का जो ये है स्वाद है वो पीस में जा सके। तो देखिए हमने क्या किया, आधा जो जितना मछली था उसमें से आधा हमने इस झोर में डाल दिया और आधा रखा है बाहर खाने के लिए। देखिए अब एकदम से उबलने लगा और ये बनके तैयार हो गया है। अब इसको आंच को कम कर दीजिए और इसे पाँच मिनट दस मिनट ऐसे ही छोड़ दीजिए। आपका जो मांगुर मछली है बनके तैयार हो गया बंगाली स्टाइल में। धन्यवाद।